जैम आता दी दोस्तो कैसे हैं आप सभी दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 19 और 20 सितंबर के कन्याराशी फल के बारे में कन्याराशी के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं तो आप से निवेदन है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल क लाइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके दोस्तों इन दो दिनों की यदि हम बात करें तो इन दो दिनों में चंद्रमा की इस्तिति आपके लिए 20 तारिक से बेहद शुब बनी हुई है इस समय चंद्रमा आपके सक्रिप्त कहीं हो सकते हैं आप अपनी हर प्रकार की कोशिशों में कामया भी पासकते हैं केवल एक दिन को आप सकते हैं तो आपको एक बहतर रिजल्ड देखने को मिल सकता है जरूरत से ज़्यादा वक्त और पैसा मनोरजन पर खर्च बिलकुल ना करें परिवार के सदस्य परिवार के सदस्यों के बीच आप एक अच्छा सामजस से बिठा पाएंगे प्रेम जीवन भी आपका बेहतर रहेगा आज आप प्रेम की राह पर एक खुब सूरत मुड़ ले सकते हैं आज आप खुद को बहतर फील करेंगे आपको अपनी शेतर में अपार सफलता मिलने का भी योग बना हुआ है आप अपनी शमताओं को निखारेंगे और औरों से बहतर बनने का प्रियास करेंगे और वो प्रियास भी आपके सफल होंगे जिन दिक्कतों का आप सामना कर रहे थे उनका मुकावला अब आप तेजी से कर सकते हैं और आपके एक अलग पहचान आप बना सकते हैं आज आपका जीवन साथी आपको प्यार और सुख की लोक में सैर भी कराएगा यदि आपको ऐसा लगे कि आप बेहद व्यस्त हैं और ये समय आपके लिए थोड़े से बदलाव का समय है तो आप ध्यान रखें नए अवसर आपके लिए नए द्वार खूल सकते हैं तो मेहनत से पीछे ना हटें और आपकी सोच के दायरे को आप अपना बढ़ाएं कितनी भी मुश्किल हो कितनी भी चुनोती हो उसका स्विकार करें और डट कर सामना करें आज आपको अपने कारेशेतर में विपरीद परिष्थितियों के कारण आगे बढ़ने का मौका भी मिलेगा तो इसे हासे न जाने दे अपने आत्म विश्वास और बुद्धी मता से सफलता की तरफ आप बढ़ेंगे अपनी बॉस को आप ये बता सकेंगे कि आप किस मिटी के बने हैं और हर शेतर में आप अच्छे से अपने सफलताओं को प्राप्त कर पाएंगे लव लाइफ के लिए भी ये समय आपके लिए बहुत ही बहतर समय बना रहेगा विद्यारतियों की यदि बात करें तो विद्यारतियों के लिए ये समय अच्छा रहेगा विद्यारतियों अपने अध्यर में रुची ले पाएंगे अपने टीचर के साथ एक अच्छा सामजस से स्थापित कर पाएंगे तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें